साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए आपके लिए MPPSC 2020 और 2021 की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण आपका टॉपिक है unit 7 का विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी। इससे किस तरह के प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, तो टॉप 15 प्रश्न आपके सामने आ रहे हैं और हर एक प्रश्न के बारे में डिटेल में जानकारी देंगे, जिससे अगर उससे संबंधित कोई अन्य प्रश्न भी आपकी परीक्षा में बनता है तो उसे भी आप बड़ी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो प्रैक्टिस सेट नंबर 9 है, 12:30 बजे वाली क्लास में। आइए शुरुआत करते हैं, पहला प्रश्न देखते हैं। देखिए तो पहला प्रश्न आपके सामने आ रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा मानव रहित रोबोट का नाम है जो मानव रहित गगनयान अंतरिक्ष यान में भेजने के लिए इसरो के द्वारा बनाया गया है? तो इसरो ने यहाँ पर एक रोबोट बनाया है जो गगनयान में जाएगा, तो उस रोबोट का नाम क्या है? गगन मित्र, आकाश मित्र, व्योम मित्र या फिर स्पेस मित्र। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि व्योम मित्र नाम से यहाँ पर एक रोबोट बनाया है जो अंतरिक्ष यात्रियों के साथ में यहाँ पर जाएगा गगनयान में, ठीक है ना। देखिए तो व्योम मित्र मानव रहित रोबोट का नाम है जिसे मानव रहित गगनयान अंतरिक्ष यान में भेजने के लिए इसरो के द्वारा बनाया गया है। यह मॉड्यूल मापदंडों की निगरानी कर सकता है और यह अंतरिक्ष यात्रियों को सचेत कर सकता है। यानी कि अंतरिक्ष यात्री अगर कहीं पर मान लीजिए उनका दिमाग भटक गया या कोई अन्य काम कर रहे हैं और अगर अंतरिक्ष यान में कोई परेशानी आती है तो वो उनको सचेत करेगा कि ये प्रॉब्लम इसमें क्रिएट हो रही है, ठीक है। और क्या है, मॉड्यूल मापदंडों की निगरानी भी करेगा और अंतरिक्ष यात्रियों को सचेत भी करेगा। नाम क्या है इसका? तो व्योम मित्र इस रोबोट का नाम है, आपको याद रखना है। इसरो के द्वारा बनाया गया है। अब इसरो को याद रखिएगा क्योंकि इसरो चर्चा में दो वजह से है। पहला, इसरो के प्रमुख कौन है? तो के सिवन जो हैं वो इस इसरो के यहाँ पर प्रमुख हैं। और के सिवन क्यों चर्चा में है तो ये भी हम आपको बताते हैं। के सिवन का कार्यकाल एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है और ये इसरो प्रमुख हैं, एक साल के लिए इनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया है, इसलिए आपको याद रखना है कि इसरो प्रमुख का नाम क्या है, के सिवन है। और इसरो के द्वारा यहाँ पर मानव रहित रोबोट व्योम मित्र को बनाया गया है। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। सरकार ने गुरुत्वाकर्षण तरंगों पर अनुसंधान के लिए एक परियोजना को मंजूरी दी है, उस परियोजना का नाम क्या है, यह आपसे पूछा जा रहा है। C L I O, option B है लीगो, ऑप्शन सी है A I G O, option number D है सागा। चलिए आंसर देख लेते हैं क्या इसका आंसर है। सही आंसर बी, यानी कि लीगो नाम की एक परियोजना को भारत सरकार के द्वारा गुरुत्वाकर्षण तरंगों पर अनुसंधान के लिए जो है यहाँ पर मंजूरी दी गई है। आइए कुछ जानकारी आपको बताते हैं। तो सरकार ने गुरुत्वाकर्षण तरंगों पर अनुसंधान के लिए लीगो भारत, पूरा नाम याद रखिएगा, पूरा नाम है इसका लीगो भारत। लीगो भारत परियोजना को मंजूरी दी है। लीगो भारत परियोजना परमाणु ऊर्जा विभाग, परमाणु ऊर्जा विभाग यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी, इसका फुल फॉर्म हो जाएगा डी ए आई, आपसे फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है। और विज्ञान एवं तक, तकनीकी विभाग यानी कि डी एस टी, ठीक है, इन दोनों का फुल फॉर्म भी आपको याद रखना है, ठीक है। डिपार्टमेंट ऑफ Science technology आपका डी एस टी का फुल फॉर्म हो जाएगा और डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी आपका डी ए आई का फुल फॉर्म हो जाएगा। इन दोनों ने मिल करके यहाँ पर एक परियोजना चालू की है जिसका नाम है लीगो भारत परियोजना। और ये क्या करेगी तो गुरुत्वाकर्षण तरंगों पर अनुसंधान के कार्य करेगी, ठीक है। तो महत्वपूर्ण यह प्रश्न था, नाम याद रखिएगा लीगो। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने अक्टूबर 2020 में कोविड 19 पर जन आंदोलन अभियान शुरू किया था? अक्टूबर 2020 में कोविड 19 पर जन आंदोलन अभियान शुरू हुआ था। बहुत महत्वपूर्ण यह प्रश्न बनेगा। वही आपसे पूछा जा रहा है कि मंत्रालय कौन सा था, तो ऑप्शन है गृह मंत्रालय, ऑप्शन बी है आयुष मंत्रालय, ऑप्शन सी है आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय, ऑप्शन डी है वाणिज्य मंत्रालय। चलिए आंसर देखते हैं। 2020 का करंट का भी प्रश्न बन सकता है। सही आंसर है बी, यानी कि आयुष मंत्रालय के द्वारा जो है कोविड नाइन्टीन पर जन आंदोलन शुरू किया गया था। देखिए तो आयुष मंत्रालय ने कोविड नाइन्टीन पर जन आंदोलन शुरू किया। यह आंदोलन कोविड नाइन्टीन के लिए सार्वजनिक स्वास्थ्य प्रक्रिया को उचित व्यवहार के लिए अभियान के बारे में पीएम द्वारा शुरू किया गया। प्रधानमंत्री मोदी ने इसका उद्घाटन किया था। काम क्या है? तो आंदोलन कोविड नाइन्टीन के लिए सार्वजनिक स्वास्थ्य प्रक्रिया को उचित, उचित व्यवहार के लिए अभियान, मतलब कि कुल मिलाकर के जागरूकता फैलाने का कार्य किया गया था। कोविड नाइन्टीन उसमें अपने चरम पर था, तो किस तरह से कोविड नाइन्टीन से बचा जा सकता है, लोगों के बीच में दूरी बनाने की बात की गई थी, लॉकडाउन का सही से पालन करने की यहाँ पर बात की गई थी। तो इसी सब के बारे में लेकर को लेकर के आयुष मंत्रालय के द्वारा जो है यह एक जन जागरूकता आंदोलन यहाँ पर चालू किया गया था। तो याद रखिएगा आयुष मंत्रालय ने यह आंदोलन चालू किया था। ठीक है, चलिए जन आंदोलन इसका नाम था, कोविड नाइन्टीन पर था। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। किसी एक डीएनए में से आरएनए पर आनुवंशिक जानकारी की प्रतिलिपि बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है आपका, यहाँ पर विज्ञान का यह प्रश्न है। देखिए विज्ञान के जो प्रश्न आते हैं ज़्यादातर प्रश्न अच्छे लेवल के आते हैं, मॉडरेट लेवल के आते हैं, बिल्कुल सरल प्रश्न यहाँ पर नहीं आते हैं आपके एमपीपीएससी में, ठीक है ना। तो यही यहाँ पर पूछा रहा है किसी एक डीएनए में से आरएनए पर आनुवंशिक जानकारी की प्रतिलिपि बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं। यानी डीएनए की जो जानकारी है उसे हम आरएनए पर अगर प्राप्त करना चाहते हैं तो हम उसकी प्रतिलिपि तैयार करेंगे, यानी फोटोकॉपी तैयार करेंगे, तो इसी प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए है लिप्यंतरण, ऑप्शन बी है ट्रांसस्कोपिंग, ऑप्शन सी है रूपांतरण, ऑप्शन नंबर डी है अनुवाद। आइए आंसर देख लेते हैं कि उसे हम क्या कहते हैं। सही आंसर ए यानी कि उसे हम लिप्यंतरण कहते हैं। आरएनए डीएनए से आरएनए पर अगर हम आनुवंशिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं। आइए कुछ जानकारी आपको देते हैं। तो देखिए लिप्यंतरण एक डीएनए से आरएनए पर आनुवंशिक जानकारी प्रतिलिपि बनाने की प्रक्रिया, ठीक है। तो प्रतिलिपि का मतलब वही है कि फोटोकॉपी, एक तरह से डीएनए की फोटोकॉपी आरएनए पर करना चाहते हैं, इस प्रक्रिया को लिप्यंतरण कहा जाता है। इस प्रक्रिया में आरएनए अणु बनाने के लिए जीन के डीएनए अनुक्रम की नकल करता है, ठीक है, वही फोटोकॉपी मतलब नकल करता है। तो क्या करता है, डीएनए की नकल करके आरएनए पर जो है जीन बनाने की प्रक्रिया की जाती है और इस प्रक्रिया को लिप्यंतरण कहते हैं। याद रखिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न बनेगा आपकी परीक्षा के लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रोटोजोआ है? तो प्रोटोजोआ इनमें से कौन सा है, आइए देखते हैं। टिप्रोसोमा, साइकन, फैसियोला या फिर नेरेइस, इनमें से कौन सा एक प्रोटोजोआ है, ठीक है। चलिए आंसर देख लेते हैं कि कौन सा प्रोटोजोआ है और सबके बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे। सही आंसर है ए यानी कि टिप्रोसोमा जो है वो एक प्रोटोजोआ है। सर ये कार्य क्या करता है टिप्रोसोमा, आइए आपको जानकारी देते हैं। तो देखिए टिप्रोसोमा एक प्रोटोजोआ है।
ठीक है। यह अफ्रीकी स्लीपिंग सिकनेस, याद रखिएगा रोग का नाम क्या है, अफ्रीकी स्लीपिंग सिकनेस के लिए रोगवाहक है, ठीक है। तो ये, ये जो अब बीमारी है ये बीमारी पूछी जा सकती है, तो याद रखिएगा टिप्नोसोमा अफ्रीकी स्लीपिंग सिकनेस के लिए रोगवाहक का कार्य करता है। अब यहाँ पर साइकॉन भी आपका आया हुआ है, इसका सही आंसर टिप्नोसोमा हो जाएगा, पर साइकॉन के बारे में पता कर लेते हैं। तो साइकॉन का संबंध फाइलम पैलोफोरा से है, ठीक है। तो फाइलम पोरीफोरा जो है वो आपका साइकन कहलाता है। फैसियोला क्या है, तो फैसियोला का संबंध फाइलम पेंथीमेंथस से है, तो ये जो है ये आपका फैसियोला है। उसके बाद नेरेस का संबंध किससे है, तो नेरेस का संबंध फाइलम एनिडा से है। ये दोनों जो है ये आपके फाइलम पोरीफोरा भी फाइलम ग्रुप का है और आपका फैसियोला भी फाइलम ग्रुप का है और नेरेस भी आपका फाइलम ग्रुप का है, ठीक है। लेकिन टिप्नोसोमा जो है वो प्रोटोजोआ ग्रुप का है, ठीक है। ये फाइलम का नहीं है, ये प्रोटोजोआ का है और प्रोटोजोआ ही आपसे पूछा गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। तेंदुए का वैज्ञानिक नाम क्या है? देखिए वैज्ञानिक नाम लगातार पूछे जाते हैं परीक्षाओं में, अभी एनटीपीसी में पूछा गया था तो आपकी परीक्षा में पूछा जा सकता है। ऑप्शन ए है पैंथेरा टाइग्रिस, ऑप्शन बी है पैंथेरा ओंका, ऑप्शन सी है पैंथेरा पार्डेस या फिर ऑप्शन नंबर डी है इक्विस अफ्रीसंस। अब ये चारों ऑप्शन के बारे में हम बताएंगे, चारों ऑप्शन जो हैं वो किसके वैज्ञानिक नाम है। पहले इसका आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि पैंथेरा पार्डेस जो है वो तेंदुए का वैज्ञानिक नाम होता है, ठीक है। तो बाकी चारों ऑप्शन के बारे में देख लेते हैं, इसका आंसर हो गया पैंथेरा पार्डेस। देखिए तो पैंथेरा पार्डेस जो है वो तेंदुए का नाम होता है और तेंदुए की एज कितनी होती है, तो 12 से 17 वर्ष जो है एज होती है, 17 वर्ष से ज़्यादा तेंदुए जिंदा नहीं रहते हैं, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर अगला ऑप्शन है Panthera tigris. Sir Panthera tigris किसका नाम होता है, तो यहाँ पर आपको टाइगर दिख ही रहा है, तो बाघ का नाम पैंथेरा टाइग्रिस होता है। 16 से 18 वर्ष बाघ की आयु होती है, क्योंकि आयु भी पूछी जा सकती है। अगला है इक्कीस अफ्रीसंस। इक्कीस अफ्रीसंस जो होता है वो गधे का नाम होता है वैज्ञानिक, और 25 से 30 वर्ष गधे की आयु होती है, ठीक है। उसके बाद है पैंथेरा ओंका। पैंथेरा ओंका जो है वो जगुआर का नाम होता है और जगुआर की जो उम्र होती है 12 से 15 वर्ष तक की उम्र होती है जगुआर की, इससे ज़्यादा जगुआर भी जिंदा नहीं रहते हैं। तो सभी के आपको यहाँ पर वैज्ञानिक नाम पता चल गए, ठीक है। कितनी एज होती है ये भी आपको यहाँ पर पता चल गई है। कोई भी प्रश्न बने आप बड़ी आसानी से इसका आंसर दे सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए किसी कार्य को करने की क्षमता रखने वाली वस्तु के पास क्या होना आवश्यक है? इनमें से ऐसी कौन सी चीज़ होनी चाहिए कि हम कार्य को कर सकते हैं? इसमें से इस एक ऑप्शन ऐसा होगा जिसके बिना हम कोई भी कार्य नहीं कर सकते हैं। जड़त्व, दबाव, धारा या फिर ऊर्जा, क्या होना चाहिए तभी हम कोई कार्य कर सकते हैं। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर डी, यानी कि अगर हमारे पास में ऊर्जा नहीं होगी तो हम कोई भी कार्य नहीं कर सकते हैं। तो ऊर्जा सबसे ज़्यादा अपने लिए महत्वपूर्ण हो जाती है। सही आंसर इसका ऊर्जा हो जाएगा। देखिए जब किसी वस्तु पर बल लगाया जाता है तो इसके परिणाम स्वरूप बल की दिशा में विस्थापन होता है। विस्थापन समझ रहे हैं, चीज़ उसी दिशा में जो है आगे बढ़ती है, ठीक है, बल के विपरीत दिशा में आगे बढ़ती है, ठीक है। तो उसे बल द्वारा की गई स्थिति परिवर्तन को कार्य कहा जाता है। यानी जो स्थिति परिवर्तन हुई, अगर वो यहाँ पर रखी हुई है और आपने बल लगाया और वो यहाँ पर पहुँच गई, तो यहाँ पर क्या हुआ, विस्थापन हुआ, और जो स्थिति परिवर्तन हुआ इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को हम कार्य करते हैं, कार्य कहते हैं। कार्य करने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है और ऊर्जा ही यहाँ पर आपको ऑप्शन में दिया हुआ है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऊर्जा बिल्कुल सही आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। यानी किसी कार्य को करने की क्षमता रखने वाली वस्तु के पास ऊर्जा होना आवश्यक है। अगर ऊर्जा नहीं होगा तो कार्य नहीं कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक विद्युत चुंबकीय तरंग है? इनमें से कौन सा एक ऐसा है जो एक विद्युत चुंबकीय तरंग है? ऑप्शन ए है अवरक्त किरणें, ऑप्शन बी है अल्ट्रासोनिक तरंगे, ऑप्शन सी है ध्वनि तरंगे, ऑप्शन डी है कैथोड किरणें। चलिए आंसर देख लेते हैं कौन सा एक विद्युत चुंबकीय तरंग है। सही आंसर है ए, यानी कि जो अवरक्त किरणें होती हैं वो विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं। तो बाकी की और कौन कौन सी विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं, आइए उनके बारे में भी हम यहाँ पर जानकारी ले लेते हैं। अवरक्त किरणें ऑप्शन में से यहाँ पर विद्युत चुंबकीय तरंगें हैं। तो वे तरंगें जिनमें विद्युत और विद्युत चुंबकीय क्षेत्र कंपन होते हैं, यानी विद्युत होता है और चुंबकीय क्षेत्र का कंपन होता है, विद्युत चुंबकीय तरंगें कहलाती हैं। कौन कौन सी हैं? जैसे कि रेडियो तरंगें आपकी हो गई, माइक्रो तरंगें हो गई, अवरक्त तरंगें हो गई, दृश्य प्रकाश हो गया, पराबैंगनी हो गया, एक्सरे हो गया, गामा किरणें हो गई। ये सारी की सारी जो किरणें हैं वो विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं, आपको याद रखना है, ठीक है। अब अवरक्त किरण की खोज के बारे में पूछ लिया जाता है तो विलियम हर्शेल ने जो है अवरक्त किरणों की खोज की थी, आपको याद रखना है, विलियम हर्शेल ने अवरक्त किरणों की खोज की थी। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए, जल में अणुओं का मेल किसके कारण होता है? कौन से बॉन्ड की वजह से जल में अणुओं का मेल होता है? सबसे पहले आपको जल का जो है वो पता होना चाहिए, सूत्र पता होना चाहिए। तो जल का सूत्र क्या होता है? एच टू ओ होता है। अब यहाँ पर दो हाइड्रोजन है तो अपने आप ही आप बता सकते हैं कि इनमें से कौन सा ऑप्शन हो सकता है। ऑप्शन ए संयोजक बंध, ऑप्शन बी हाइड्रोजन बंध, ऑप्शन सी आयनिक बंध, ऑप्शन डी है वंडर वॉल्स फोर्स। आंसर की बात करते हैं, चलिए देख लेते हैं। वैसे आंसर हमने आपको बता दिया है, सही आंसर बी यानी कि जो हाइड्रोजन बंध होता है वो यहाँ पर पाया जाता है, ठीक है। जल के अणुओं के मध्य हाइड्रोजन बॉन्ड पाया जाता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? हाइड्रोजन बंध सही आंसर हो जाएगा। देखिए जल के अणुओं में मेल हाइड्रोजन बंध की वजह से होता है। अब यहाँ पर सहसंयोजक प्रश्न जो ऑप्शन है ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्यों, आइए देख लेते हैं। देखिए सहसंयोजक बंध ठोस अवस्था में अधिकतम होता है। एनटीपीसी में भी पूछा गया था कि ठोस अवस्था में सबसे ज़्यादा कौन सा बॉन्ड यूज होता है, तो सहसंयोजक बंध जो होता है वो ठोस अवस्था में यूज किया जाता है। बर्फ के अणुओं के मध्य जो जल है ना, जब बर्फ में बदल जाता है तो इनके मध्य में कौन सा बॉन्ड कार्य करने लगता है? सहसंयोजक बॉन्ड कार्य करने लगता है और जो बर्फ के अणु होते हैं वो पास पास आ जाते हैं। वहीं गैसीय अवस्था की बात करें तो गैसीय अवस्था में सहसंयोजक बंध जो है वो न्यूनतम हो जाता है, बिल्कुल दूर दूर होते हैं, तो सहसंयोजक बॉन्ड नहीं कार्य करता है गैसीय अवस्था में, ठीक है। अब देखिए हाइड्रोजन बंध की बात करते हैं तो हाइड्रोजन बंध दो तरह का होता है। कौन कौन से होते हैं सर? तो पहला होता है अंतः आणविक हाइड्रोजन बॉन्ड और दूसरा होता है अंतरा आणविक हाइड्रोजन बॉन्ड। दो तरह के हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं। एनटीपीसी में यह प्रश्न भी पूछा गया था, तो इसलिए हमने यहाँ पर भी आपके लिए कवर कर लिया। दो तरह के हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं, अंतः आणविक हाइड्रोजन बॉन्ड और अंतरा आणविक हाइड्रोजन बॉन्ड, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि एंजाइम पेप्सिन को उत्सर्जित करती है? तो पेप्सिन किसके द्वारा उत्सर्जित किया जाता है? सीधे सीधे यह आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए है यकृत, ऑप्शन बी है आमाशय, ऑप्शन सी है लार ग्रंथियां, ऑप्शन डी है आंत्र ग्रंथियां। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि आमाशय ग्रंथियों के द्वारा जो एंजाइम पेप्सिन होता है उसको उत्सर्जित किया जाता है। देखिए कुछ जानकारी, तो आमाशय ग्रंथियां आमाशय से पेप्सिन नाम का उत्सर्जन, पेप्सिन नाम का जो एंजाइम होता है उसका उत्सर्जन करती हैं। तो सही आंसर हो जाएगा आमाशय ग्रंथियां। अब सर ये पेप्सिन क्या करता है, तो पेट में आमाशय ग्रंथियां पाई जाती हैं, वे पेप्सिन रेनिन जैसे एंजाइम का उत्सर्जन करती हैं और ये क्या करता है, तो ये हमारे भोजन के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। पेप्सिन रेनिन जैसे एंजाइम जब भोजन के साथ में मिलते हैं तो भोजन आसानी से पच जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। चिकनगुनिया किस कारण से होता है? चिकनगुनिया के बारे में आपने सुना होगा, लगभग 2013-14 के दशक में, वर्ष में चिकनगुनिया बहुत ज़्यादा फैला था। तो चिकनगुनिया का रीजन क्या है? निमेटोड, गैस क्लोरोफिलस जीवाणु या फिर वायरस या फिर फंगस। तो किसकी वजह से चिकनगुनिया होता है? आइए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि वायरस की वजह से चिकनगुनिया होता है। सर कौन सा वायरस होता है? तो चलिए वायरस के बारे में भी देख लेते हैं। सही आंसर इसका हो जाएगा वायरस। देखिए चिकनगुनिया जो है ना वो चिकनगुनिया वायरस के नाम से होता है, तो वायरस का नाम भी क्या है? चिकनगुनिया ही, ठीक है। और यह मच्छरों से होने वाली बीमारी है, आपको याद रखना है, मच्छर जनित बीमारी है। कौन सी? चिकनगुनिया। वायरस छोटे इंट्रासेलुलर परजीवी होते हैं जिनमें रहने के लिए डीएनए जीनोम होता है, ठीक है। तो इंट्रासेलुलर परजीवी होते हैं वायरस, इनमें जीनोम पाया जाता है जिसकी वजह से ये आसानी से हमारे शरीर में रह जाते हैं और हमको रोगग्रस्त कर देते हैं, ठीक है। तो यह एक वायरस जनित बीमारी है जिसका नाम है चिकनगुनिया, वायरस का नाम भी है चिकनगुनिया वायरस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा एक विवर्तन का उदाहरण है? फिजिक्स का यह प्रश्न है। ऑप्शन ए है आसमान का नीला रंग, ऑप्शन बी है तारों का टिमटिमाना, ऑप्शन सी है टिंडल प्रभाव, ऑप्शन डी है सीडी पर बनने वाला इंद्रधनुष पैटर्न। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है डी, यानी कि सीडी पर बनने वाला जो इंद्रधनुष का पैटर्न होता है वो एक विवर्तन का उदाहरण होता है। देखिए बाकी की भी बात कर लेते हैं, तो विवर्तन क्या होता है ये देख लेते हैं। तो देखिए विवर्तन किसी रुकावट से गुजरने वाले प्रकाश के मामूली झुकने को संदर्भित करता है। अब अगर आप सीडी को थोड़ा सा इधर उधर घुमाएंगे ना तो आपको बहुत सारे प्रकाश के रंग दिखाई देंगे उसमें। कभी सीडी को देखिएगा तो वो क्या होता है, वो रीजन क्या होता है, तो वो विवर्तन की वजह से आपको वहाँ पर जो है विभिन्न प्रकार के प्रकाश वहाँ पर दिखाई देते हैं, ठीक है। बाकी बात करते हैं आसमान का जो निर्धारण है वो टिंडल प्रभाव की वजह से होता है। तो टिंडल प्रभाव का यूज कहाँ पर होता है? आसमान के निर्धारण करने में टिंडल प्रभाव का यूज होता है, ठीक है। और टिंडल प्रभाव जो है वो प्रकाश के प्रकीर्णन को प्रदर्शित करता है। तो याद रखिएगा प्रकाश के प्रकीर्णन को कौन प्रदर्शित करता है? टिंडल प्रभाव प्रकाश के प्रकीर्णन को प्रभावित जो है आपका प्रदर्शित करता है। वहीं पर बात करते हैं तारों का टिमटिमाना क्या है, तो सर तारों का टिमटिमाना प्रकाश के अपवर्तन को दर्शाता है। तो याद रखिएगा प्रकाश के अपवर्तन को तारों का टिमटिमाना दर्शाता है, ठीक है। विवर्तन को सीडी दिखाती है और आसमान का निर्धारण और टिंडल प्रभाव इन दोनों को जो है प्रकीर्णन के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए चारों ऑप्शन इसीलिए क्लियर करते हुए चल रहे हैं क्योंकि इनमें इन ऑप्शन में से कोई भी आपसे पूछा जा सकता है। देखिए आहार नली में अंगों द्वारा स्रावित कौन सा रस वसा के पूर्ण पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? देखिए हमारे शरीर में वसा होता है और जो वसा होता है ना, जिसे हम फैट कहते हैं, अगर वो हमारे शरीर में जम जाता है तो मोटापा यहाँ पर बढ़ जाता है और विभिन्न प्रकार के रोग हो जाते हैं। तो जो वसा होता है इसके पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका किसके द्वारा निभाई जाती है, यह आपसे पूछा जा रहा है।
अग्नाशय रस कौमा लार, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल कौमा श्लेष्म, पित्त रस कौमा अग्नाशय रस, या फिर लार या फिर हाइड्रो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। चलिए आंसर देख लेते हैं, सही आंसर क्या है। सही आंसर है सी, यानी कि पित्तरस और अग्नाशय रस, ये दोनों मिल करके जो यहाँ पर हमारे शरीर में वसा जमा होता है उस वसा को पचाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। देखिए तो अंगों द्वारा स्रावित पित्तरस अग्नाशय रस वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ठीक है। तो जो पित्तरस होता है और जो अग्नाशयी रस होता है, ये दोनों रस जो है हमारे शरीर में वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। पित्तरस भोजन को क्षारीय बनाने और वसा के अणुओं को तोड़ने में सहायता करता है। तो पित्तरस क्या करता है, जो भोजन होता है उसको क्षारीय बना देता है और जो वसा होता है, जो मोटापा बढ़ने के लिए वसा आपका जमता चला जाता है, इसको तोड़ने का काम कौन करता है, तो इसको तोड़ने का काम कौन करता है, पित्तरस इसको तोड़ने का काम करता है, ठीक है, जिसे बाइल जूस कहते हैं। अग्नाशय रस में अग्नाशय द्वारा स्रावित विभिन्न एंजाइम होते हैं जो भोजन के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, ठीक है। तो अग्नाशय रस अग्नाशय के द्वारा यहाँ पर स्रावित किया जाता है, विभिन्न एंजाइम होते हैं और भोजन के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पित्तरस एवं अग्नाशयी रस, इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। एक इलेक्ट्रिक केतली में पानी किस प्रक्रिया के द्वारा गर्म किया जाता है? प्रवाहकत्व, संवहन, विकिरण या फिर अणुओं की गतिविधि। आइए आंसर देखते हैं। देखिए ये जो प्रैक्टिस सेट हम आपके लिए लेकर के आए हैं, थोड़ा सा आपको टफ लग रहा होगा, क्योंकि देखिए अगर आपको अच्छे नंबर लाने हैं, दूसरों से अलग बनना है, तो आपको कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा भाई, ठीक है ना। दूसरों से लीक से अलग हट करके चलना पड़ेगा, कुछ कठिन प्रश्नों को देखना पड़ेगा जहां पर लोग तुक्का लगाएंगे और आप वहां पर बिल्कुल सही आंसर लगाएंगे तो आप दूसरों से अधिक नंबर लेकर के आएंगे। और यही ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लेकर के आना आपका उद्देश्य होना चाहिए, क्योंकि कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा टफ साबित होने वाला है। चलिए इसका आंसर है बी, यानी कि संवहन के द्वारा इलेक्ट्रिक केतली में पानी गर्म हो जाता है। सर ये संवहन क्या है, देखिए तो एक इलेक्ट्रिक केतली में पानी संवहन द्वारा गर्म किया जाता है। यह तरल पदार्थ की द्रव्यमान गति द्वारा गर्मी के हस्तांतरण की प्रक्रिया है। आइए इसको सिंपल लैंग्वेज में आपको समझाते हैं। देखिए यह है आपकी केतली, ठीक है, ये केतली है और ये केतली का हत्था है। अब देखिए केतली में आपने यहाँ पर आग लगा दी, ठीक है ना। अब पानी गर्म होने लगा। पानी गर्म होगा तो क्या होगा, जो पानी का सम, जो पानी की गर्मी होगी वो गर्म चीज़ से ठंडे की ओर बढ़ती है, ठीक है। तो ये जो गर्मी होगी यहाँ की वो आपकी पानी केतली के हत्थे की तरफ बढ़ती है, ठीक है। तो इससे ये प्रदर्शित होता है कि जो पानी का गर्म होना है वो संवहन की प्रक्रिया को दर्शाता है, यानी कि गति द्वारा गर्मी के हस्तांतरण की प्रक्रिया को दर्शाता है। जब पानी गर्म होने लगता है तो आप देखते हैं पानी ऐसे गोल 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 घूमने लगता है, ठीक है, गोल गोल घूमने लगता है। यही क्या है, यही आपकी संवहन की प्रक्रिया कहलाती है, ठीक है। तो ऐसे आप याद रख सकते हैं कि जब पानी में गति होती है वो संवहन के द्वारा होती है, पानी के अणुओं के मध्य गति जो है वो संवहन के द्वारा होती है और इलेक्ट्रिक केतली में पानी संवहन के द्वारा ही गर्म किया जाता है, ठीक है। सही आंसर हो जाएगा बी, यानी कि संवहन इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं।
निम्नलिखित में कौन सा कथन कपूर और अमोनियम क्लोराइड के बारे में बिल्कुल सही है? दोनों अकार्बनिक यौगिक हैं, दोनों कार्बनिक यौगिक हैं, दोनों ऊर्ध्वपातन होता है, दो और तीन दोनों। चलिए आंसर देखते हैं, सही आंसर क्या है। सही आंसर है सी, यानी कि दोनों में ऊर्ध्वपातन होता है। आपने सुना होगा कपूर जो है वो अगर आप खुले में रख देंगे तो उड़ जाता है। तो कपूर और अमोनियम क्लोराइड दोनों ही कमरे के तापमान पर ठोस होते हैं। वैसे अगर आप देखेंगे तो कपूर भी ठोस होता है और अमोनियम क्लोराइड वो भी आपका ठोस होता है, लेकिन गर्मी लागू होने पर स्वीकृत हो जाते हैं। ये देखिए यहाँ पर रॉन्ग हो गया, यहाँ पर देखिए थोड़ा सा मिसप्रिंट है यहाँ पर। ये दोनों जो होते हैं क्या होते हैं, अगर गर्मी यहाँ पर आ जाए तो ये क्या होता है, वाष्पीकृत हो जाते हैं, ठीक है, वाष्पीकृत हो जाते हैं और इस क्रिया को ऊर्ध्वपातन कहा जाता है, यानी कि कपूर और अमोनियम क्लोराइड दोनों खुले में छोड़ने पर उड़ जाते हैं, ठीक है, यानी वाष्पीकृत हो जाते हैं। तो दोनों में एक ही गुण पाया जाता है और वो क्या है, ऊर्ध्वपातन। इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा सी, यानी कि दोनों में ऊर्ध्वपातन गुण पाया जाता है। आगे बढ़ते हैं। तो ये आज का आपका महत्वपूर्ण टॉपिक थे, महत्वपूर्ण प्रश्न थे आपके सूचना, ये आपके क्या नाम है, विज्ञान प्रौद्योगिकी से संबंधित इस तरह के प्रश्न आपकी परीक्षा में देखने को मिलने वाले हैं। बाकी ये वीडियो अगर आपको पसंद है, वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिए। और हम आपके लिए डेली सुबह साढ़े सात बजे करंट अफेयर की वीडियो लेकर के आते हैं। आज भी लेकर के आए हैं। करंट अफेयर को डेली बेस पर हम कवर करते हैं, डेली वहाँ पर एक पुरस्कार को हम कवर करते हैं। और आज हमने यहाँ पर जो छियासठवां, सड़सठवां, माफ़ कीजिएगा, सड़सठवां जो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार है उसको वहाँ पर कवर किया है, तो ज़रूर देखिएगा। और आपके डेली करंट अफेयर यहाँ पर कवर करते हैं, डेली बेस पर एमपी करंट अफेयर को भी कवर करते हैं, तो वहाँ पर जाकर के आप जरूर देख लीजिएगा। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होने वाली है। बाकी अगर आप हमारा पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ऐप पर जाइए, सर्च कीजिए Success Junction, आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा देखने को, वहाँ पर ज्वाइन कर लीजिए और सारी की सारी पीडीएफ और पुराने सारे वीडियो आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो प्रैक्टिस करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। जल्द ही मिलते हैं कल सुबह साढ़े सात बजे करंट अफेयर वाली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।